आंक गणिती ओसत, माधिका और बहुलक की सीमाएं आंकडों को समझने के लिए एक प्रतिनी धीमान आंकगणिती ओसत यानी माध्य है हमने देखा यह आंकडों के बारे में हमें बहुत कुछ बताता है लेकिन इससे कुछ बातें इसपष्ट नहीं हो पाती और इसे आंक मुंद कर इस्तमाल करने से गड़ बढ़ हो सकती है जैसे घर का दर्वाजा, घर में रहने वाले बढ़ों वो बच्चों की उचाई का ओसत लेकर नहीं बनाया जा सकता और ना ही इस आधार पर कि ज्यादा लोग किस उचाई के हैं जैसा कि हमने देखा कि इसके अलावा माधिका और बहुलग भी कई प्रश्णों का जवाब नहीं बता पाते यह आंकडों को समझने में ज्यादा मददगार होते हैं किन्तु इन्हें भी ध्यान से उप्योग करना होता है कई विशिष्ट बाते इनमें नहीं दिखती वर्गिक्रित आंकडों में केंद्री प्रवृत्ती के मापक ज्यादा तर इस्थितियों में प्रेक्षणों की संख्या इतनी अधिक होती है कि उनको ठीक तरह से पढ़ने और निश्कष निकालने के लिए हमें उन्हें समूहों में बाट कर यानि वर्गिक्रित करके छोटा करने की जरूरत होती है अतह जब हम अवर्गिक्रित आंकडों को वर्गिक्रित आंकडों में बदल देते हैं तब हमें इन्हें पढ़ने एवं निशकश निकालने के लिए माध्य, माधिका और बहुलक पता करने होंगे। उधारन 13 में 10 के वर्ग अंतराल बना कर वर्गिग्रित आगड़े दिये हैं। याद रखें कि वर्ग अंतरालों की बारंबरताएं निश्चित करते समय किसी उपरी वर्ग सीमा में आने वाले प्रेक्षन अगले वर्ग अंतराल में लेते हैं। जैसे जिस वर्ष 50 लाग टन चामल का उत्पादन हुआ है वह 40 से 50 वर्ग अंतराल में ना होकर 50 से 60 वर्ग अंतराल में होगा। हमने देखा कि अवर्गिक्रित आगड़ों का माध्ध निकालने के लिए हम दिये गए प्रेक्षनों का जोड निकालते हैं। लेकिन वर्गिक्रित आगड़ों के लिए हम क्या करेंगे। उस वर्ग में से कौन सा मान लें। कौन सी संख्या चुने। क्या 40 से 50 के वर्ग के लिए 40 लें। अथवा 50 या कोई और। अता यहां हमें एक ऐसी संख्या चाहिए जो सभी वर्ग अंतरालों का प्रतिनिद्व करें। हम यह मान लेते हैं कि पूरे वर्ग अंतराल की बारंबरता मध्य बिंदू के चारो और केंद्रित होती है और हर वर्ग अंतराल का मध्य बिंदू उस वर्ग का प्रतिनिधी है इस मध्य बिंदू मिट पॉइंट को वर्ग प्रतीक, क्लास मार्क भी कहते हैं उधारण दस एक उच्चतर माध्यमिक शाला के छोटे बड़े बच्चों के वजन के आकड़े नीचे दिये गए हैं इसका समांतर माध्य पता करे हल मद्भिंदू ग्यात करने के लिए हमें वर्ग सीमा का उपयोग करना होता है मद्भिंदू वर्ग की निम्न सीमा तथा उच्च सीमा का आसात होता है पहले हम मद्भिंदू निकालेंगे वर्ग 30 से 40 का मद बिंदू देखे तो वह 35 होगा यानि मद बिंदू निम्न वर्ग सीमा धन उच वर्ग सीमा बटा दो बराबर मद वर्ग सीमा 30 है धन उच वर्ग सीमा 40 है याँ पे 30 धन 40 बटा 2 बराबर 340 का योग 70 बटा 2 बराबर 35 मद बिंदू को हम एकसाई द्वारा दर्शाते है तथा मद बिंदू एकसवन 35 इसी प्रकार हम बाकी वर्गों के मद बिंदू ग्याद कर सकते हैं जो की क्रमशा 45, 55, 65 और 75 होंगे अब प्रत्येक मद बिंदू को प्रत्येक वर्ग की बरामबरता से गुणा कर इसका उप्योग माद ग्याद करने के लिए करेंगे नई तालिका इस प्रकार बरेंगी वजन किलोग्राम में पहले है हमारे पास 30 से 40 वर्ग 3 से 40, दूसरा वर्ग है 40 से 50 तीसरा वर्ग है 50 से 60 चौथा वर्ग है 60 से 70 और अंतिम में 70 से 80 यहाँ यहाँ योग लिख लेते हैं दी गई तालिका से दिये गए प्रेश्ण के अनुसार जो तालिका में है वर्षो की संक्या जिसे हम और अंतिम के लिए एक मध्य बिन्दू एकसाई हमने निकाल चुका है 30 और 40 का योग किया है और योग करके 2 से भाग दिया है तो 30 और 40 सतर, 70 को 2 से भाग दे रहे है तो 35 तो हमारा मध्य बिन्दू इसका 35 आया इसका 45 आएंगा 50 से 60 का 55 उसी तरह से 60 से 70 का 65 और 70 से 80 के बीच का 75 हमने इस तरह से मध्य बिन्दू हर वर्षो के लिए निकाला अब हम FI को XI से गुणा करेंगे 11 को जब हम 35 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 385 उसी तरह से 39 को जब 45 से गुणा करेंगे तो यह आ जाएंगा हमारा 1300, 1305, 6 को 55 से गुणा करेंगे, FI XI, तो हमें प्राप्त होंगा, 330, और फिर 3 को 65 से गुणा करेंगे, FI गुणित XI, 3 गुणित 65 बराबर 195, और अन्तिम में, 1 को 75 से गुणा करेंगे, तो 75, यहां पर जो वर्षो की संख्या FI है, इसके लिए हम जानते हैं, कि जब हम वर्षो की संख्या FI का जब योग करेंगे, तो यहां पर यह सिग्मा FI होंगा, जिसमें जब हम इसका योग करते हैं, तो हमें प्राप्त होंगा 50, उसी तरह से FI XI का जब हम पूरा योग करेंगे, तो हमें प्राप्त होंगा, सिग्मा FI XI इन सभी संख्याओं का योग जो है हमें प्राप्तोंगा 2290 अता हम पाते हैं कि उपर बने तालिका में FI XI का योग यानि सिग्मा FI XI बराबर 2290 है अता हा दिये हुए आकड़ो का माध्य X बार या बार X होगा अब हम माध्य का सूत्र लिखेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि माध्य जो है बराबर इसको हम प्रदर्शित करते हैं बार X से बार X या X बार बराबर इसका सूत्र है सिग्मा FI इंटू FI गुणा XI बटा सिग्मा FI तो हमने सिग्मा FI प्राप्त कें ग्याद किया था 2290 बटा सिग्मा FI जो है मारा 50 है माध्य बराबर X बार बराबर सिग्मा FI XI बटा सिग्मा FI बराबर 2290 बटा 50 यहां पर हम जब 10 से काटेंगे तो हमें प्राप्त होंगा 239 बटा 5 और जब इसे भाग देंगे तो हमें प्राप्त होंगा 45.8 किलो ग्राम यानि आउसत वजन प्रति बच्चे आउसन आउसत वजन प्रति बच्चा 45.8 किलो ग्राम है इस तरह से हमने दिये गया उधारण में माध्य ग्यात किया यही इस उधारण का हल होगा किलो झाल झाल किलो माई झाल